हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग बहुत एक छोटा सा ट्रिक समझेंगे कि भाई किस तरह से सभी वैल्यूज़ याद रख सकते हैं, sine thirty, sine ninety, sine forty five, cos forty five, cos thirty, cos zero, जो कुछ भी है, ठीक है। तो आ, मतलब ये जो अभी फिंगर ट्रिक को हम लोग यहाँ से स्टार्ट करें तो इसका अभी इस्तेमाल आगे हम लोग डिफरेंट फॉर्मूले याद करने के लिए भी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से अगर देखिए, अगर आपको याद है तो बहुत आसान अच्छा है, अगर नहीं याद रहता है तो आप इस मेथड का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो अब देखो क्या करना है कि भाई लेफ्ट हैंड आपको ऐसे दिखाना है, ठीक है, और ऐसा मन में सोचना है कि जो थंब था वो नाइन्टी है, तो थंब के बाद वाला फिंगर कितने पे आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री पे, फिर उसके बाद वाला फोर्टी फाइव डिग्री पे, फिर उसके बाद वाला थर्टी डिग्री पे, फिर उसके बाद वाला ज़ीरो डिग्री पे। मेरी बात समझ रहे हैं? मतलब आप इस तरह से ऐसा सोचो, ये थंब हो गया, फिर नेक्स्ट फिंगर, फिर नेक्स्ट फिंगर, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, तो ये ऑलवेज क्या होगा, नाइन्टी डिग्री, ये क्या होगा सिक्सटी डिग्री, ये क्या होगा फोर्टी फाइव डिग्री, ये क्या होगा थर्टी डिग्री, ये क्या होगा ज़ीरो डिग्री। बस ऐसा ये ख्याल रखना है आपको, इतना सा आपको अपने दिमाग में याद रखना है, ठीक है। अब देखो साइन के लिए क्या फॉर्मूला है। अगर हम जब भी हम साइन की बात करेंगे, देखना ध्यान से समझना, तो अगर हम साइन की बात करते हैं तो देखिए साइन थीटा लिखना है तो मान लो साइन थर्टी लिखना हो, सपोज करिए आपको साइन थर्टी डिग्री लिखना है, तो साइन थर्टी लिखने के लिए क्या करोगे आप बेटे जी, root number of fingers below the bent finger, तो थर्टी डिग्री लिखना है तो थर्टी वाले फिंगर को बेंड कर दीजिए। तो देखो इसको बेंड किया आपने तो ये दिख रहा है। तो अब यहां से देखो कि भी इसके नीचे, ठीक है ध्यान से समझना, इस बेंड फिगर के नीचे कितनी उंगलियां हैं, कितने फिंगर्स हैं, जितने हैं उसी को रूट के अंदर रख दो। तो इसके नीचे कितने हैं, वन है, तो हमने वन रख दिया जी, तो रूट के अंदर वन वन हो जाएगा अपॉन टू, बस। अब जैसे आपको साइन फोर्टी फाइव डिग्री निकालना है तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री देखो, तो साइन फोर्टी फाइव, अब इसको जब हम बेंड करेंगे, जब इस वाले फिंगर को बेंड करेंगे तो इसके नीचे कितनी उंगलियां होंगी, दो उंगलियां होंगी, तो हम क्या करेंगे, रूट टू अपॉन टू, तो देखो वन बाई टू हो जाएगा। अब अगर हम लोग साइन सिक्सटी की बात करें तो साइन सिक्सटी मतलब ये वाला, तो ये उंगली जब बेंड करोगे आप तो इसके नीचे कितनी उंगलियां होंगी, तीन उंगलियां होंगी। तो फिर हम लोग जब वैल्यूज लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, तो देखो रूट थ्री बाई टू कर सकते हैं। अब देखिए हम लोग बात करते हैं नाइन्टी की, तो जब हम साइन नाइन्टी लिखने की कोशिश करेंगे तो देखो बेटा साइन नाइन्टी, तो इसको जब बेंड करोगे तो इसके नीचे कितनी उंगलियां हैं, चार, तो रूट फोर अपॉन टू, देखो वन आ गया। क्या समझ आई बात? सिमिलरली अगर हम साइन जीरो डिग्री लिखने की बात करें तो सबसे नीचे आएंगे, इसको बेंड करेंगे, इसके नीचे कोई भी उंगली नहीं आ रही है तो सीधे जीरो।
हो गया। अब जैसे हम लोग कॉस पे आते हैं तो देखो कॉस पे अगर आप आओगे तो कॉस का भी बड़ा सिंपल मामला बनेगा। कॉस में अगर हम देखेंगे तो सब कुछ यही होगा, सिर्फ क्या होगा, number of fingers above the bent finger. तो अगर मैं यहां से sine sorry cos thirty degree लिखना चाहता हूं तो इसको मैंने बेंड किया, जैसे थर्टी वाले थर्टी वाले फिंगर को बेंड किया, तो थर्टी वाले फिंगर को जब हमने बेंड कर दिया तो बेंट फिंगर के ऊपर कितनी उंगलियां हैं जी, थ्री, तो रूट के अंदर वो नंबर अपॉन टू, ठीक है। अब देखो कहीं से भी कॉस फोर्टी फाइव निकालना होता आपको, तो कॉस फोर्टी फाइव अगर निकालना होता तो फिर ये बीच वाले उंगली को आप बेंड करते, तो ये बेंट फिंगर हो गया, तो इसके ऊपर कितने हैं, टू, तो रूट के अंदर टू अपॉन टू, तो कितना आ जाएगा वन बाई रूट टू, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। कोई भी, अब जैसे मान लो अब कॉस सिक्सटी डिग्री लिखना हो तो आप बिल्कुल इसी तरह से लिख सकते हो, रूट के अंदर वो नंबर जो नंबर ऑफ फिंगर्स है बेंट फिंगर के ऊपर, तो सिक्सटी में इसको मैं बेंड करूंगा तो इसके ऊपर कितना है, एक ही बचता है, तो रूट वन वन हो जाएगा, तो वन अपॉन टू खत्म। तो कैसे लिख रहे थे पता लग रहा है, तो सिर्फ ये याद रखना था, तो आपको ये तो वैसे ही पता चल जाएगा कि भाई साइन अपॉन कॉस टेन होता है, तो नंबर अब देखो मान लो टेन फोर्टी फाइव डिग्री लिखना है तो क्या होगा, रूट के अंदर वो फिंगर्स जो बिलो the bent finger है और रूट के अंदर वो फिंगर्स जो अबव the bent finger है, तो फोर्टी फाइव पे जाओगे तो नीचे जितना उतना ही ऊपर है, वन आ गया जी। अगर मैं टेन थर्टी डिग्री लिखने की कोशिश करता हूं तो क्या करूंगा जी, क्या नंबर ऑफ फिंगर, तो thirty degree number of finger bent finger के नीचे तो कितना है वन, तो रूट वन वन हो जाएगा अपॉन कितना लिखना, नंबर ऑफ फिंगर अबव, तो अबव इसके कितने आ जाएगा वन टू थ्री, ठीक है। तो यहां तक बात समझ आ रही, वन टू थ्री, तो रूट थ्री हो गया। तो कोई भी है आप बड़े आराम से निकाल सकते हैं। अगर आपको टेन सिक्सटी डिग्री ही निकालना होता तो देखो रूट सिक्सटी मतलब अब इसको बेंड करेंगे, तो इसको जब हम बेंड करेंगे तो जो बेंट होगा, देखना समझ लेना एक बार, जैसे मैंने इसको बेंड किया तो बेंट फिंगर ये हुआ, तो अब देखो इसके नीचे कितने हैं, तीन है, ऊपर कितना है, एक है, तो देखो रूट के अंदर थ्री अपॉन वन, तो रूट थ्री रह जाएगा। तो ये एक सिंपल सा आइडिया था, है ना, बस आपको ये याद रखना है, ये ninety sixty forty five thirty zero. But ये जो मेथड है ये आगे भी हम इसका इस्तेमाल करते रहेंगे डिफरेंट फॉर्मूले को याद रखने के लिए, है ना। तो चलिए, अगर आपको अच्छा लगा हो तो शेयर लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर बनता है तो कमेंट भी करिएगा अगर कुछ बताना चाहते हैं आप, ठीक है। तो चलिए फिर आपसे मुलाकात होती है, ओके, thank you.